इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे Exercise 5.3 क्वेश्चन नंबर वन से। Find dy by dx in the following. Question number one है two x plus three y equal to sine x, ठीक है। अब ये जो एक्सरसाइज है आपका, देखिए ये देखिए क्वेश्चन देखिए, ये आपका इक्वेशंस के फॉर्म में है। अब इसमें कैसे आप dy by d x find करेंगे, एकदम नॉर्मल सा स्टेप है। आपको क्या करना है, जिसके रिस्पेक्ट में आपको डिफ्रेंशिएट करना है दोनों तरफ कर देंगे। Differentiating equations with respect to x, ठीक है। लिखेंगे यहाँ differentiating both sides of equation, ठीक है, both sides of equation with respect to x, ठीक है। क्या मिलेगा आप देखिए, करते हैं इसको differentiation, d by d x of, इधर क्या है पूरा टर्म टू एक्स प्लस का थ्री वाई है, इधर आपका क्या है d by d x of sine x, ठीक है। बेसिक सही है था। ऐसे आपको फॉर्म को क्या कहते हैं, इक्वेशन वाले फॉर्म को। अब जहाँ पे साइन और ये सॉरी वाई और एक्स को अलग अलग नहीं कर सकते हैं, इसको कहते हैं इम्प्लिसिट फंक्शन, ठीक है। तो इसमें बेसिक सा है, आपको क्या करना, दोनों तरफ आपको इक्वेशन को क्या कर देना है, डिफ्रेंशिएट करना है एक्स के रिस्पेक्ट में। यहाँ तक बात समझ में आ गया। अब चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ u प्लस भी है, ठीक है, तो क्या करेंगे, अलग अलग डिफ्रेंशिएशन कर देंगे, तो d by d x of two x हो जाएगा, प्लस में d by d x of three y हो जाएगा। इधर आपका क्या है, d by d x of sine x है, ठीक है, तो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब इधर वाले को करते हैं डिफ्रेंशिएशन, टू कांस्टेंट बाहर जाएगा, बचा क्या, एक्स का डिफ्रेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में क्या होगा, वन होगा, प्लस में थ्री बाहर जाएगा, वाई का डिफ्रेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में क्या होगा, d y by d x equal to आपका ये इधर तो आपका कॉस, इधर का काम कंप्लीट है। चलिए अब आपको क्या फाइंड करना है क्वेश्चन में, d y by d x, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, d y by d x वाले टर्म को एक तरफ रख लेंगे, तो क्या हो जाएगा, three into d y by d x equal to cos x, ये आपका टू इधर जाएगा तो मीन्स माइनस में आ जाएगा। अब d y by d x चाहिए तो d y by d x equal to cos x minus two divided का थ्री हो जाएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू भी आपका सेम उसी तरह है, ठीक है। यहाँ पर भी आपको क्या इक्वेशन दिए हुआ, आपको क्या फाइंड करना है, d y by d x. ये भी आपका इम्प्लिसिट फंक्शन है। इम्प्लिसिट का मतलब क्या हुआ, जहाँ पे आपको y को डायरेक्ट आप x के फॉर्म में आप रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, ठीक है। इससे पहले वाला एक्सरसाइज था तो जिसमें आपका y इक्वल टू ऐसे मान लीजिए कोई सा फंक्शन था साइन एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो डायरेक्ट y इधर है और साइन का इधर है। लेकिन ऐसे वाले इक्वेशन में जो अभी वाला क्वेश्चन नंबर टू या वन था, इसमें आप y वाले टर्म को एक तरफ और x वाले टर्म को एक तरफ नहीं कर पाएंगे, कितना भी कोशिश करके आपको दिक्कत हुआ, ठीक है। तो चलिए ये बात समझ में आ गया, बेसिक चीज़ था। अब क्वेश्चन पे आते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व किए तो उसी तरह करना है। क्या करना है, differentiating both sides of equation with respect to x, ठीक है। चलिए डिफ्रेंशिएट कीजिए, तो d by d x of two x plus का आपका थ्री वाई इक्वल टू आपका d by d x of sine y. थोड़ा समझिएगा। चलिए इधर आपका u plus भी अलग अलग कर देंगे डिफ्रेंशिएशन, तो d by d x of two x को अलग प्लस में d by d x of three y हो जाएगा। ये आपका यहाँ पर थोड़ा सा आपको समझने का आपको ये है। चलिए नेक्स्ट स्टेप में एक साथ ही सबको डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, ये आगे समझाएंगे आप। अब टू बाहर कर लेंगे, x का डिफ्रेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में वन हो जाएगा, प्लस यहाँ थ्री बाहर इंटू वाई का डिफ्रेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में d y by d x. अब मेन चीज आपका यहाँ पे आता है, साइन का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, कॉस तो आप लिख देंगे, ठीक है, लेकिन ये आपका फंक्शन किसका है, y का है, ठीक है। तो y को किसके रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, x के रिस्पेक्ट में। अब देखिए साइन का डिफ्रेंशिएशन कर दिए तो क्या आ जाएगा, कॉस, एंगल में जो है एज it is रहने देंगे, इंटू, ठीक है। अब y बचा तो y का कर देंगे d y by d x, ठीक है, चेन रूल लगा दिए, ठीक है। ये समझ में आया। एक्स रहता तो क्या होता, साइन, साइन एक्स का डायरेक्ट आपका कॉस एक्स हो जाता, ठीक है। लेकिन यहाँ पे साइन वाई है तो आपको क्या करना पड़ेगा, साइन का तो कर दिए डिफ्रेंशिएशन, कॉस वाई हो गया। अब y है तो इसको किसके रिस्पेक्ट में करना है, x के रिस्पेक्ट में, तो d y by d x लिखेंगे, ठीक है। बात समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं।
अब आपको y वाले टर्म को एक तरफ रखना पड़ेगा, dy by D x वाले टर्म को, क्योंकि लास्ट में आपको dy by d x he find करना है। तो हम क्या करेंगे, three d y by d x इस टर्म को इधर लाएंगे तो minus cos y into d y by d x equal to, ये टू इधर जाएगा तो माइनस का टू आ जाएगा, ठीक है। D y by d x वाले टर्म को एक तरफ रख लिए, आगे बढ़ते हैं। अब d y by d x यहाँ से कॉमन हो गया तो बचा क्या, three minus cos y equal to आपका minus two. D y by d x क्या आ जाएगा, माइनस टू तो इधर है ही, ये वाला टर्म नहीं आएगा, नीचे आ जाएगा, ठीक है, इधर मल्टीप्लाई में इधर डिवाइड में चला जाएगा, थ्री माइनस कॉस वाई। अब एक काम कर लीजिए, यहाँ पर भी आपका आंसर करेक्ट है, ठीक है। अब थोड़ा सा कर सकते हैं कि आप माइनस नीचे कॉमन ले लीजिए, नहीं भी लेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, माइनस से माइनस आपका कैंसिल, तो d y by d x जो आ गया two divided by cos y minus का थ्री आ गया, ठीक है। चलिए यही आपका आंसर हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्ड लेंगे। सेम उसी तरह का क्वेश्चन है, यहाँ भी आपका इम्प्लिसिट फंक्शन दिए हुए, जहाँ पे आप y और ए y को x के फॉर्म में डायरेक्ट आप रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। ऐ-, ऐसे फंक्शन का कैसे डिफ्रेंशिएशन करेंगे, दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ठीक है। हमको फाइंड क्या करना है, d y by d x, ये ध्यान में रखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, differentiating, differentiating both sides of equation with respect to x हो जाएगा, ठीक है। तो डिफ्रेंशिएट करेंगे दोनों तरफ, तो d by d x of a x plus का b y square equal to d by d x of cos y हो जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ क्या है, u plus we है, तो अलग अलग कर दीजिए, तो d by d x of a x plus में आपका d by d x of b y square, इधर आपका d by d x of cos y है, एक ही साथ सबको डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ठीक है, आसानी रहेगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ समझिएगा आप, ये चीज़ है, यहाँ ए कांस्टेंट है, ठीक है, ये बाहर रख लेंगे, x का Differentiation x के रिस्पेक्ट में वन हो जाएगा, प्लस में b बाहर रखेंगे, वाई स्क्वायर आ गया, ठीक है, तो वाई एक्स स्क्वायर का Differentiation क्या होता है, टू एक्स, तो वाई स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा। लेकिन एक्स के रिस्पेक्ट में करना था d y by d x जरूर लिखेंगे, एक्स स्क्वायर है तो क्या करते हैं, डी टू एक्स लिख देते, लेकिन आपका फंक्शन वाई का है तो d y by d x लिखना जरूरी है। उसी तरह आपका यहाँ आएंगे, कॉस का क्या हो जाएगा, माइनस साइन वाई, ठीक है, लेकिन आपका एक्स के रिस्पेक्ट में करना है, फंक्शन क्या है वाई का, तो आपको d y by d x लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये चीज़ आपको अभी यहीं बताए थे, इसमें देखिए यहाँ पर, यहाँ पर बताया थे साइन वाई था तो कॉस लिखे, उसको वाई था, एक्स के रिस्पेक्ट में करना है तो आपका d y by d x हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आना चाहिए, यही चीज़ यहाँ पर कैच है। अब देखेंगे लास्टली आपको क्या फाइंड करना है, d y by d x, तो एक तरफ रख लेते हैं तो क्या हो जाएगा, two b y d y by d x, ये वाला टर्म इधर आएगा तो प्लस का sine y d y by d x हो जाएगा, इक्वल टू ये आपका माइनस ए हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब d y by d x इसमें से कॉमन आ सकता है तो d y by d x हम कॉमन ले लेंगे तो आपका बचा क्या, टू बी वाई प्लस का आपका साइन वाई इक्वल टू आपका माइनस का ए हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, बस इस वाले टर्म को नीचे भेज दीजिए, मल्टीप्लाई में है तो आपका डिवाइड में हो जाएगा, तो minus a divided by two b y plus का आपका साइन वाई हो जाएगा, यही आपका आंसर हो गया, ठीक है। इसको डब्बे में पैक कर देते हैं, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर भी आपका सेम है उसी तरह का, ठीक है। यहाँ भी आपको इक्वेशन दिया हुआ है, इम्प्लिसिट फंक्शन जिसको बोलिए, और आपको फाइंड क्या करना है, d y by d x find करना है, ठीक है। चलिए तो क्या लिखेंगे, पहला term differentiating both sides of equation, With respect to x differentiate कीजिए तो क्या हो जाएगा, d by d x of x y plus का आपका वाई स्क्वायर इक्वल टू आपका एल एच एस का काम कंप्लीट, आर एच एस की तरफ बढ़ेंगे, d by d x of tan x plus का आपका वाई है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पर u plus we है, अलग अलग कर देंगे तो d by d x of x y plus में d by d x of y का स्क्वायर, यहाँ पर भी u plus we है तो d by D x और पहला वाले को अलग दूसरा वाले को अलग, प्लस में बीच है, बीच में प्लस है तो उसको रहने देंगे, तो d by d x of क्या हो जाएगा y, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है बस। अब देखिए यहाँ पे u into we है, तो u into we का फॉर्मूला लगा देंगे, प्रोडक्ट रूल कैसे लगाएंगे देखिए, एक को रख दिए, x को रख दिए, दूसरे का Differentiation प्लस में y को रख दिए, x का Differentiation. चलिए इतना का हुआ ये, ये इतना का हुआ, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, प्लस में एक्स स्क्वायर का Differentiation क्या होगा बताइए, बताइए एक्स स्क्वायर का टू एक्स, तो वाई स्क्वायर का भी आपका टू वाई हो जाएगा, लेकिन ये फंक्शन y का है, करना किसके रिस्पेक्ट में, x के, तो आपको d y by d x यहाँ लगाना कंपलसरी हो जाएगा, इक्वल टू टेन एक्स का Differentiation अब याद हो जाना चाहिए सेक स्क्वायर एक्स प्लस में ये आपका d y by d x है तो d y by d x ही रहेगा, ठीक है। अब चलिए, अब d y by d x वाला कहाँ कहाँ टर्म है, थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते चलिए नेक्स्ट में कॉमन निकालेंगे, x d y by d x plus में आपका वाई, ये एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में Differentiation क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, चलिए वन हो जाएगा, प्लस में आपका two y d y by d x equal to sec square x plus में d y by d x. अब d y by d x वाला जितना टर्म है, जैसे ये वाला टर्म हो गया, ये वाला टर्म हो गया, ये वाला, इसका क्या, इसको क्या करेंगे, इस तरफ भेज देंगे, तो क्या हो जाएगा आपका x into d y by d x plus का आपका ये टू वाई वाला को two y d y by d x, ये आपका इधर जाएगा तो माइनस का d y by d x हो जाएगा, इक्वल टू आपका सेक स्क्वायर एक्स बचा इधर, ये वाई इधर आएगा तो आपका माइनस का वाई हो जाएगा। अब क्या करिए, आप कॉमन निकाल लीजिए, इसमें तीनों में d y by d x है, कॉमन निकालेंगे तो d y by d x common हो गया तो आपका एक्स प्लस का टू वाई माइनस का वन हो जाएगा, इधर आपका सेक स्क्वायर एक्स माइनस का वाई। धीरे धीरे बनाएंगे गए तो आपका सारा क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा, हड़बड़ाना नहीं है एकदम, ठीक है। कैसा भी क्वेश्चन बेसिक आपका क्लियर है तो आप कोई भी क्वेश्चन बना सकते हैं। तो d y by d x equal to क्या आ जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स माइनस का y divided by x plus two y minus का वन हो जाएगा, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर फोर। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव लेते हैं, ठीक है। ये भी आपका इक्वेशंस के फॉर्म में है और आप क्या फाइंड करना है, d y by d x find करना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, differentiating both sides of equation with respect to x। चलिए डिफरेंशिएट कीजिए, तो d by d x of x square plus का एक्स वाई प्लस का y square equal to d by d x of hundred, ठीक है। ये बात समझ में आ गया। आगे बढ़ेंगे, यहाँ तीनों टर्म क्या है, समेशन में है, जोड़ में है, तो अलग अलग कर दीजिए। तो d by d x of x square हो जाएगा, प्लस में d by d x of x y हो जाएगा, प्लस में d by d x of y square हो जाएगा। अब देखिए ये चीज़ क्या है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट का Differentiation क्या होगा, जीरो हो जाएगा। एक काम कंप्लीट हो गया, आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर का Differentiation क्या हो जाएगा, टू एक्स, इसका भी काम कंप्लीट। अब यहाँ देखिए you into we है, प्रोडक्ट रूल पिछले क्वेश्चन की तरह, तो क्या करेंगे, एक्स को रख देंगे, वाई का Differentiation, अब वाई को रख दिए, अब एक्स का Differentiation एक्स के रिस्पेक्ट में, ठीक है। इसका काम कंप्लीट, इतना इसका हुआ, ठीक है। प्लस में वाई स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का Differentiation टू एक्स, तो वाई स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टू वाई होगा, लेकिन ये फंक्शन वाई का है, ये एक्स का है, तो आपको d y by d x लगाना पड़ेगा, इक्वल टू का आपका जीरो है। और सिंप्लीफाई करते हैं तो आपका टू एक्स प्लस में a x into d y by d x plus में वाई इंटू आपका एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में वन हो जाएगा, प्लस में two y into d y by d x equal to आपका ज़ीरो हो जाएगा।
ये d y by d x, ये भी d y by d x है, कॉमन है आपका, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक तरफ रखने देंगे और जो बचा है उसको उधर भेज देंगे। तो x into d y by d x plus का two y into d y by d x, तो इधर आपका जाएगा, ये क्या हो जाएगा, माइनस का टू एक्स माइनस का वाई हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब d y by d x यहाँ से आप कॉमन ले सकते हैं, ठीक है, दोनों में है, तो d y by d x common बचा क्या है, एक्स प्लस का टू वाई, इधर माइनस कॉमन ले लेंगे तो टू एक्स प्लस का आपका वाई हो जाएगा, ठीक है। तो d y by d x यहाँ से क्या आ जाएगा, माइनस टू एक्स प्लस का y divided by x plus two y, इसको डब्बे में बंद कर देते हैं, ठीक है, यही आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है x cube plus x square into y plus x y square plus y cube equal to eighty one and you have to find d y by d x. Means given equation को आपको डिफ्रेंशिएट करना है और आपको यहाँ से d y by d x find करना है। इक्वेशंस जहाँ पे दिया रहे तो आप क्या करेंगे, दोनों तरफ आप क्या करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो लिखेंगे differentiating both sides of equation with respect to x. Differentiate करेंगे तो क्या हो जाएगा, d by d x of x cube plus x square into y plus x y square plus आपका वाई क्यूब इक्वल टू आपका, इधर भी करेंगे R H S side, d by d x of eighty one. चलिए अब यहाँ देखेंगे, यहाँ सारा आपका टर्म आपका क्या है, समेशन में है, तो अलग अलग डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, d by d x of x cube plus में d by d x of x square into y plus में d by d x of x y square plus d by d x of y cube, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे ये क्या है, कांस्टेंट है। कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन हमेशा क्या होता है, ज़ीरो होता है, मीन्स यहाँ पे ज़ीरो लिख देंगे। आगे बढ़ेंगे, अब यहाँ देखिए एक्स क्यूब है, एक्स क्यूब को एक्स के रिस्पेक्ट में Differentiation करना है, मीन्स आपका क्या होता है d by d x of x to the power n, n into x का power n minus one, means आपका एन का जगह थ्री है, थ्री इंटू एक्स का power n minus one means three minus one two हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में अब आगे बढ़ेंगे, यहाँ देखेंगे यहाँ क्या है you into we है, मीन्स हम लोग क्या लगाएंगे यहाँ प्रोडक्ट रूल लगाएंगे। जहाँ पर भी आपका दो फंक्शन प्रोडक्ट में हो वहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगाते हैं। कैसे लगाएंगे, एक फंक्शन को रख देंगे, मीन्स पहला को एक्स स्क्वायर रख दिए, दूसरे को Differentiation करेंगे, प्लस में अब y का Differentiation हो चुका है, y को रख देंगे, अब x का Differentiation d by d x of x square, ये आपका इतना का Differentiation ये हो गया। अब इसको करना है, प्लस लिखेंगे, यहाँ प्लस है। अब यहाँ पर भी देखिए u into we में है, मीन्स आपका यहाँ पर भी प्रोडक्ट रूल अप्लाई करेंगे। एक को रख देंगे, मीन्स x को रख दिए, y का वाई स्क्वायर का Differentiation वाई स्क्वायर का, प्लस में आपका वाई स्क्वायर को रख देते हैं, x का Differentiation. बात समझ में आ गया। चलिए एक को रखना है दूसरे का, फिर दूसरे को रखना है और पहले का कर देना है। ये आपका इतना का हो गया है। अब ये वाला टर्म बचा हुआ है वाई क्यू। अब वाई क्यू का हम लोग क्या कर देते हैं, Differentiation कर देते हैं। जैसे एक्स क्यू का क्या है थ्री एक्स स्क्वायर, तो वाई क्यू का क्या हो जाएगा थ्री वाई स्क्वायर। अब बात समझिएगा, ये टर्म था आपका एक्स का ही था फंक्शन, एक्स के रिस्पेक्ट में करना था तो कुछ नहीं लिखना पड़ा, लेकिन यहाँ पे फंक्शन है ये आपका वाई का है, तो आपको d y by d x लिखना पड़ेगा इक्वल टू आपका ज़ीरो। ठीक है, चलिए इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। चलिए रहने दीजिए, छोटा कीजिएगा इधर उधर एरो भाग जाएगा, कोई बात नहीं है। समझ में आ रहा है इतना बात। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं। थ्री एक्स स्क्वायर प्लस, आपको तो lastly d y by d x find करना है तो और इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। ठीक है, तो आपका यहाँ से इसमें तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे, ये आपका x square into d y by d x ही रहेगा, प्लस में वाई इंटू एक्स स्क्वायर का Differentiation क्या टू एक्स हो जाएगा, प्लस में एक्स इंटू वाई स्क्वायर का क्या होगा टू वाई होगा, लेकिन वाई का फंक्शन है तो d y by d x लिखेंगे, प्लस में वाई स्क्वायर एक्स का Differentiation एक्स के रेस्पेक्ट में क्या होगा वन हो जाएगा, प्लस में three y square d y by d x equal to आपका ज़ीरो। आगे बढ़ेंगे, अब देखिए d y by d x आपको लास्टली आपको दिमाग में रहना चाहिए जो आपको फाइंड करना है। D y by d x आपको फाइंड करना है, मीन्स आपका तीन टर्म हो गया, तीनों को एक तरफ रख देंगे, मीन्स आपका x square into d y by d x प्लस में ये वाला टर्म है टू एक्स वाई इसको लिख सकते हैं इंटू आपका d y by d x, ये आपका प्लस में थ्री वाई स्क्वायर और आपका d y by d x, और जितना टर्म बचा है आपको इस तरफ भेज देना है, तो माइनस लिख देंगे, बचा क्या यहाँ थ्री एक्स स्क्वायर, अब यहाँ पर माइनस टू एक्स वाई, ये आपका माइनस का वाई स्क्वायर। आगे लिखेंगे, यहाँ से d y by d x तीनों में है, कॉमन ले लेंगे, वही तो फाइंड करना है आपको। D y by d x common हो गया, बचा क्या एक्स स्क्वायर प्लस का आपका टू एक्स वाई प्लस का आपका three y square equal to, यहाँ से आपका माइनस कॉमन ले लेंगे, मीन्स आपका थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का आपका टू एक्स वाई प्लस का आपका वाई स्क्वायर, ठीक है। अब d y by d x क्या हो जाएगा यहाँ से, minus three x square plus का आपका टू एक्स वाई प्लस का आपका वाई स्क्वायर, ये वाला टर्म नीचे आ जाएगा, तो आपका क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का आपका टू एक्स वाई प्लस का आपका थ्री वाई स्क्वायर, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है sine square y plus cos x y equal to k, k यहाँ पे क्या है कांस्टेंट है, and you have to find d y by d x. चलिए d y by d x find करते हैं। इक्वेशन दिया हुआ तो क्या करेंगे, differentiating both sides of equation, तो क्या हो जाएगा differentiating both sides of equation किस पे के रेस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट में। चलिए डिफ्रेंशिएट कीजिए तो क्या हो जाएगा, d by d x of L H S आपका क्या है साइन स्क्वायर वाई प्लस में आपका cos x y, R H S d by d x अब सिर्फ के है, के क्या है यहाँ कांस्टेंट है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए आप यहाँ पे आपका दो फंक्शन क्या है समेशन के फॉर्म में है, अलग अलग कर देते हैं दोनों को अलग अलग differentiate, d by d x of sine square y plus में d by d x of cos x y equal to, ये आपका क्या है कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा जीरो हो जाएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ इसको डिफ्रेंशिएट करना है। देखिए इसमें साइन स्क्वायर वाई है, पहला फंक्शन आपका पावर दिख रहा है, दूसरा आपका साइन दिख रहा है, ठीक है, और ये आपका तीसरा तो वाई है, ठीक है। चलिए तीन फंक्शन तीन चेंज चलाएंगे तो क्या हो जाएगा, d of sine square y, power किसका फंक्शन, साइन का, साइन वाई। अब साइन वाई को करना है डी ऑफ साइन वाई, ये आपका वाई का फंक्शन, ये आपका डी वाई, यहाँ का टर्म एज it is उतरता है। आपको लास्ट क्या करना है, एक्स के रिस्पेक्ट में तो हो गया, ठीक है, इतना का आपका ये आ गया प्लस का। अब यहाँ पर भी आना है, ये देखिए आप ध्यान से, फर्स्ट फंक्शन आपका कॉस दिख रहा है और दूसरा function x into y means product rule लगेगा यहाँ, ठीक है। तो इसको आगे बढ़ाते हैं, d of cos x y, cos किसका फंक्शन है, एक्स वाई का, ये आगे आगे कॉपी होगा डी ऑफ एक्स वाई, ये आपका एक्स के रिस्पेक्ट में डी इक्वल टू आपका जीरो। आगे बढ़ेंगे, एक्स स्क्वायर साइन स्क्वायर है, साइन स्क्वायर वाई, ठीक है, एक्स स्क्वायर का Differentiation क्या होता है, टू एक्स, तो साइन स्क्वायर का टू साइन वाई, ठीक है, इंटू साइन का Differentiation कॉस इंटू आपका d y d x plus का कॉस का differentiation minus sine, minus sine x y into, यहाँ you into भी है, ठीक है, तो आपका एक्स को रख देंगे, वाई का Differentiation प्लस में वाई को रख दिए, एक्स का Differentiation एक्स के रिस्पेक्ट में वन हो जाएगा, इक्वल टू का आपका जीरो है। अब देखेंगे यहाँ इस वाले टर्म को आप क्या लिख सकते हैं, थोड़ा सा आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा, साइन टू एक्स क्या होता है, two sine x cos x. उसी तरह साइन टू वाई क्या हो जाएगा, टू साइन वाई इंटू आपका कॉस वाई हो जाएगा। तो इसके जगह आप क्या लिख सकते हैं बताइए, साइन टू वाई थोड़ा सा ऊपर करते हैं into d y by d x. यहाँ पे आपका प्लस माइनस आपका क्या हो जाएगा, माइनस साइन एक्स वाई, ये आपका x into d y by d x plus का वाई, ये आपका जीरो हो जाएगा। अब इस ब्रैकेट को खोल देते हैं, ठीक है, sine two y into d y by d x minus x into sine x y d y by d x minus y into sine x y equal to आपका जीरो हो जाएगा।
अब आपको फाइंड क्या करना है, d y by d x. तो d y by d x वाला टर्म तो आपका एक साथ, इसमें से हम लोग कॉमन ले लेते हैं। तो d y by d x common ले लीजिए, तो sine two y minus x into sine x y, इस वाले टर्म को इधर भेज देते हैं, मीन्स माइनस का है तो इधर जाएगा तो आपका प्लस में आ जाएगा, ठीक। अब आपका d y by d x क्या आ गया यहाँ से, y into sine x y divided by sine two y minus का x into sine x y. ये आपका क्वेश्चन नंबर कितना था, सेवन था। ये भी आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट लेते हैं, ठीक है। क्या है, sine square x plus cos square y equal to one है एंड आपको फाइंड करना है d y by d x. यहाँ पर भी इक्वेशन है, आप क्या करेंगे, differentiating both sides of equation, differentiating both sides of equation with respect to x, differentiate करेंगे तो d by d x of L H S क्या है, साइन स्क्वायर एक्स है, प्लस का आपका कॉस स्क्वायर वाई है, equal to d by d x of one है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ दो आपका फंक्शन समेशन में है, मीन्स आप दोनों को अलग-अलग करेंगे तो d by d x of sine square x plus में d by d x of cos square y equal to, ये आपका क्या है, कांस्टेंट है। कांस्टेंट फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन हमेशा क्या होता है, ज़ीरो होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए। यहाँ पर देखिए कितना फंक्शन है, एक फंक्शन आपका पावर, दूसरा आपका साइन एक्स, ठीक है। दो फंक्शन दो चेंज चलाएंगे तो d of sine square x, square किसका फंक्शन, साइन का, ये आपका साइन एक्स, ये टर्म को आगे कॉपी करेंगे, डी ऑफ साइन एक्स, ये आपका एक्स हो जाएगा। दो फंक्शन था, दो चेंज चल गए, इतना काम खत्म। यहाँ पर भी आगे बढ़ेंगे, यहाँ फर्स्ट फंक्शन स्क्वायर वाला, दूसरा फंक्शन क्या है, कॉस है, और तीसरा आपका वाई है, क्योंकि एक्स के रिस्पेक्ट में करना है तो वाई को भी आप फंक्शन ले सकते हैं। तीन फंक्शन तीन चेंज चलाना पड़ेगा, तो d of cos square y स्क्वायर किसका फंक्शन यहाँ कॉस का, कॉस वाई, इस टर्म को आगे कॉपी करेंगे, d of cos y, cos किसका फंक्शन वाई का, इसको आगे कॉपी करेंगे, वाई को किसके रिस्पेक्ट में करना है, एक्स के रिस्पेक्ट, ये आपका इक्वल टू जीरो हो गया। अब आते हैं Differentiation पे। एक्स स्क्वायर का Differentiation क्या होता है, टू एक्स, तो साइन स्क्वायर का क्या हो जाएगा, two sine x into sine का क्या होगा, कॉस एक्स, प्लस में यहाँ पर भी आते हैं एक्स स्क्वायर का क्या होगा डिफरेंस है टू एक्स, तो कॉस स्क्वायर का टू कॉस जो है एंगल एज इट इज रहने देंगे, इंटू कॉस का क्या minus sine y into d y by d x equal to का अब जीरो। अभी आपको बताया है पिछला क्वेश्चन में साइन टू एक्स क्या फार्मूला बताया है, ये बार बार आपको जरूरत पड़ेगा। Two sine x into cos x, तो सेम उसी तरह साइन टू वाई क्या हो जाएगा, two sine y into angle change है बस, two sine y into cos y हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो इसके जगह आप पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये साइन टू एक्स हो जाएगा, यहाँ का बीच का माइनस है, प्लस माइनस माइनस, ये आपका sine two y into d y by d x equal to का ज़ीरो। आपको क्या फाइंड करना है, d y by d x means आपका minus sine two y d y by d x equal to, ये आपका इधर जाएगा मीन्स माइनस का साइन टू एक्स हो जाएगा। इसको इसको कैंसिल कर देंगे तो d y by d x equal to sine two x divided by sine two y हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है। इस क्वेश्चन एट तक तो आपका इम्प्लिसिट फंक्शन का था, इसके बाद आपका क्या है differentiation using trigonometric transformation. Means यहाँ पर आपको x के जगह कुछ पुट करना पड़ेगा। जो आपने क्लास इलेवेंथ में फार्मूला पढ़ा होगा मल्टीपल एंगल का, जैसे sine two x, cos two x, tan two x, ये सब पढ़ा होगा, उसमें आपका ये ज़रूरत पड़ेगा। ठीक है, हाफ एंगल भी ज़रूरत पड़ सकता है और मल्टीपल एंगल भी। ठीक है, क्वेश्चन के हिसाब से हम आपको बताते रहेंगे साइड बाय साइड। चलिए तो क्वेश्चन पे आते हैं। y equal to sine inverse two x divided by one plus x square and you have to find the value of dy by dx.
तो d y by d x क्या होगा, इस पे आते हैं। एक तो आप क्या कर लीजिए, इसको चेन रूल से भी आप सॉल्व कर सकते हैं। जैसे आपका यहाँ ध्यान देंगे, एक फंक्शन आपका इन्वर्स हो गया, दूसरा फंक्शन ये आपका you by we हो गया, ठीक है। तो आप इसको करेंगे तब भी आपका आंसर सेम आएगा, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन को करने का तरीका होता है कि आप differentiation using trigonometric transformation means x का कुछ पुट कीजिए, उसके बाद ये सिंप्लीफाई हो जाएगा फंक्शन, उसके बाद आसानी से हम लोग इसका Differentiation कर सकते हैं। चलिए, तो यहाँ पे हम कुछ फार्मूला आपको बताएंगे, उसी के हिसाब से आप समझ जाएंगे क्या एक्स के जगह पुट करना है। चलिए यहाँ पे आते हैं, जैसे हम शुरू करते हैं साइन टू एक्स से। ध्यान दीजिएगा, फार्मूला आपको ध्यान होना चाहिए। साइन टू एक्स का क्या होता है formula, two sine x cos x, पिछले क्वेश्चन में बताया, उससे भी पिछले क्वेश्चन में बताया। एक फार्मूला होता है two sine x into cos x, और दूसरा इसी का फार्मूला होता है two tan x divided by one plus का टेन स्क्वायर एक्स, ठीक है। कैसे होता है हम एक नए वीडियो में बताएंगे, ठीक है। ये भी आप फार्मूला देखें। उसके बाद आपका कॉस का लिख लेते हैं। कॉस टू एक्स का एक फार्मूला होता है कॉस स्क्वायर एक्स माइनस का साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। और दूसरा फार्मूला होता है two cos square x minus का वन, साइन को चेंज कर दिए one minus cos square x, ठीक है। तो आपका ये हो गया। यदि हम लोग को इसको पूरे टर्म को सिर्फ साइन में रखना हो तो one minus two sine square x. अब कॉस टू एक्स का एक और formula one minus tan square x divided by one plus tan square x होता है, ठीक है। चलिए अब टेन टू एक्स पे आते हैं, ठीक है। टेन टू एक्स का क्या होता है formula, two tan x divided by one minus tan square x होता है। इतना फार्मूला आपको याद होना चाहिए, ठीक है। इतना से आपका बहुत क्वेश्चन बन जाएगा। चलिए अब हम लोग आते हैं इस पे, क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन से समझेंगे। इसको पहले मिटा दो। अब यहाँ आप देखोगे two x divided by one plus x कहाँ पे है, देखिए two x divided by one plus x one plus tan square x means यदि हम लोग पुट एक्स के जगह हम लोग टेन थीटा पुट कर देंगे तो ये आपका अंदर वाला टर्म साइन टू थीटा हो जाएगा। चलिए तो आपका y इक्वल टू कैसे पता चला, आपको फार्मूला याद रहेगा तभी आप इसको पुट कर सकते हैं, नहीं तो आपको बार बार चेक करना पड़ेगा। तो y equal to sine inverse two x के अब क्या डालेंगे, tan theta divided by one plus आपका x का टेन स्क्वायर थीटा।
बात समझ में आ गया। अब y equal to sine inverse two tan theta divided by one plus tan square theta, देखिए किसका होगा, साइन टू एक्स का, मीन्स आपका ये साइन टू थीटा हो जाएगा। बात समझ में आ गया। अब आप इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक में पढ़ेंगे, यदि पढ़ा होगा तो आपको पता होगा sine inverse of sine x क्या होता है, बस ये वाला एंगल होता है, एक्स हो जाता है। तो यहाँ पर sine inverse of sine two theta क्या होगा, सिर्फ टू थीटा हो जाएगा। तो y इक्वल टू यहाँ से ये वाला प्रॉपर्टीज अप्लाई करेंगे तो y equal to two theta हो जाएगा। बात समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, आपको dy by D x find करना है। Y किसके फॉर्म में आ गया, थीटा के फॉर्म में आ गया, लेकिन हमको x के रिस्पेक्ट में करना है। अब हम लोग यहाँ से थीटा का वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। हमने पुट किया था x equal to tan theta, ठीक है, बात समझिएगा। तो थीटा यहाँ से क्या आ जाएगा, tan इनवर्स x आ जाएगा। यहाँ पुट करेंगे तो y equal to two into tan inverse x आ जाएगा, ठीक है। तो dy by D x अब कितना सा छोटा सा आपका एक्सप्रेशन हो गया, means dy by D x क्या हो जाएगा, टू बाहर रखेंगे, कांस्टेंट है, into d by d x of tan inverse x आ जाएगा। आपका dy by D x यहाँ से आ जाएगा two into tan inverse x का differentiation one divided by one plus x square हो जाएगा। Means d y by d x equal to one two divided by one plus x square. ये था आपका क्वेश्चन नंबर नाइन। ये आपको फार्मूला याद होना चाहिए, ये प्रोसेस है आपका, ठीक है। एक बार इसको और से देख लें, यदि पहली बार में नहीं समझ में आए दोबारा देख लें इसको, आपको एक एक चीज़ क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, ठीक है। Y equal to tan inverse of three x minus x cube divided by one minus three x square. अब आपको जितना फार्मूला बताएं उससे ये नहीं बनेगा, क्यों है? क्योंकि आपको साइन थ्री एक्स का भी फार्मूला जानना है, multiple angle, cos three x का भी और टेन थ्री एक्स का भी, ठीक है। इसमें ज़रूरत क्या पड़ेगा, ये टेन इनवर्स है तो अंदर वाला भी क्या होगा, टेन होगा, तभी तो tan inverse of tan theta क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। तो यहाँ पे टेन थ्री थीटा क्या होगा, formula three tan theta minus tan cube theta divided by one minus three tan square theta. ये फार्मूला आपको याद होना चाहिए, ठीक है। Sine three x cos three x है, खुद से आप लिखें, ठीक है। यदि क्वेश्चन में आएगा तो हम खुद बता देंगे आपको, धीरे धीरे चलेंगे। सारा फार्मूला आपको याद रखना है तभी आप बना पाएंगे क्वेश्चन।
अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखेंगे x के जगह हम ये फॉर्म में सेट हो रहा है थ्री टेन थीटा, एक्स के जगह पे हम लोग ये टेन थीटा पुट कर देंगे तो अंदर वाला टेन थ्री थीटा हो जाएगा। चलिए तो हम लोग पुट करेंगे x equal to tan theta, ठीक है। इसको आप खुद से थोड़ा मेहनत करेंगे तो याद रहेगा, ठीक है। साइन थ्री एक्स क्या हुआ, three sine x minus four sine cube x, ठीक है। उसी तरह कॉस थ्री एक्स का भी लिख ले। चलिए तो यहाँ पर पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे y बन जाएगा टेन इनवर्स थ्री एक्स का by tan theta minus tan cube theta divided by one minus three tan square theta. तो ये आप पूरा फार्मूला में सेट हो गया। तो y इक्वल टू क्या हो जाएगा, tan inverse of tan three theta हो जाएगा। अब आपको पता होना चाहिए tan inverse of tan theta क्या होता है, थीटा होता है। इसका अप्लाई कीजिए तो y equal to tan inverse of tan theta, सिर्फ ये वाला टर्म, यहाँ पर क्या टर्म है थ्री थीटा, तो y equal to three theta हो जाएगा। इसको अप्लाई करेंगे तो अब थीटा का वैल्यू चाहिए यहाँ से, तो x equal to tan theta है तो थीटा इक्वल टू यहाँ से आ जाएगा tan इनवर्स का x आ जाएगा। इसको पुट कर देंगे तो मेरा y equal to three into tan inverse x आ जाएगा। अब इसको आप आसानी से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो आपका dy by D x क्या हो जाएगा, थ्री बाहर रखेंगे, d by d x of tan inverse x हो जाएगा। तो d y by d x यहाँ से आ जाता है three divided by one plus x square, ठीक है। एक three into tan inverse x का डिफरेंस है one divided by one plus x square, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है y equal to cos inverse of one minus x square divided by one plus x square, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन जब हम सॉल्व कर रहे हैं तो उसमें हमने आपको एक ये बताया था, आपको फॉर्मूला दिया था। अब उसको यहाँ पर हम लिखते हैं। देखिए वहाँ पे हमने बताया था, फिर से लिख देते हैं, बार बार लिखेंगे आपको याद रहेगा। जैसे आपको कॉस टू एक्स का बहुत सारा फॉर्मूला बताया था, ठीक है। एक बताया था cos square x minus sine square x. अब ये पूरा टर्म यदि आपका कॉस स्क्वायर में लिखना है तो two cos square x minus one लिख सकते हैं। यदि आपको साइन में लिखना है तो one minus two sine square लिख सकते हैं। यदि आपका टेन में इसको चाहिए तो one minus tan square x divided by one plus का टेन स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं। अब यहाँ देखेंगे यदि इस वाले सेट में कर रहा है, देखिए इस फॉर्म में सेट कर रहा है जो क्वेश्चन में गिवन है, one minus x square, one minus tan square x divide one plus x square means one plus tan square x, इस वाले में सेट कर रहा है। तो आपको क्या पुट करना पड़ेगा, एक्स का जगह टेन थीटा, तो put x equal to tan theta, तो क्या हो जाएगा, पुट कीजिए तो y equal to cos inverse one minus x जगह पर tan theta means tan square theta हो जाएगा, divided by one plus tan square theta हो जाएगा। अब इस टर्म को क्या लिख सकते हैं, कॉस टू थीटा, तो y equal to cos inverse of cos two theta हो जाएगा। अब आपको पता होना चाहिए cos inverse of cos theta क्या होता है, यहाँ वाला टर्म थीटा। अब देखिए इसका यूज करेंगे तो आपका y क्या आ जाएगा, y equal to cos inverse of cos theta, theta यहाँ वाला टर्म, तो यहाँ इस देखिए टू थीटा है तो y equal to क्या आ जाएगा, टू थीटा आ जाएगा। अब थीटा का वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे, क्या हो जाएगा, यदि x equal to tan theta है तो आपका theta equal to tan inverse x हो जाएगा, ठीक है। तो y equal to क्या आ गया यहाँ से, two into tan inverse of x आ जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल सा हो गया। अब dy by D x यहाँ से फाइंड कर लेते हैं, तो क्या आ जाएगा, टू बाहर रखेंगे into d by d x of tan inverse का x हो जाएगा। तो आपका d y by d x क्या हो जाएगा, टू बाहर, टेन इनवर्स एक्स का differentiation one divided by one plus x square means d y by d x आपका आ गया two divided by one plus x square, यही आपका आंसर हो जाएगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व लेंगे, ठीक है। अब थोड़ा सा समझिएगा, ये साइन इनवर्स है, इसके अंदर साइन रहेगा तभी आप आसानी से इसको सॉल्व कर पाएंगे। क्या आपका इस साइन के फॉर्म में आ सकता है? देखिए साइन टू एक्स का हमने आपको फॉर्मूला बताया था, टू साइन एक्स कॉस एक्स, और एक टेन में भी बताया था क्या, two tan x divided by one plus tan square x.
ठीक है, इसमें आपका सेट कर रहा है, नहीं सेट कर रहा है, ठीक है। तो आपको देखिए कॉस टू एक्स का एक अभी फार्मूला बताया, one minus tan square x divided by one plus tan square x. तो ये वाला टर्म तो आपका one minus x square divide one plus x square similar है, यदि एक्स के पर हम लोग टेन थीटा पुट कर देते हैं। चलिए, तो साइन इनवर्स, साइन वाले टर्म में कोई फार्मूला इस तरह का सेट नहीं कर रहा, कॉस में कर रहा है तो कॉस वाला को पुट कर देंगे, मीन्स आपका put x equal to tan theta, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ, y equal to sine inverse of one minus x के यहाँ पे tan theta means tan square theta divided by one plus x के यहाँ पे क्या टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब इस टर्म को क्या लिख सकते हैं, कॉस टू थीटा, तो y equal to sine inverse of क्या हो जाएगा ये कॉस टू थीटा। अभी तक आप देख रहे थे इससे पहले वाला क्वेश्चन सब में नाइन से नाइन टेन इलेवन में आप देखा ये साइन इनवर्स यहाँ है तो यहाँ भी साइन होता था, जैसे आपका, तभी तो आपका sine inverse of sine theta आपका क्या होगा, थीटा हो जाता है। यदि cos inverse of cos theta theta हो जाता है, लेकिन यहाँ साइन इनवर्स है, यहाँ क्या है, कॉस है, तो अब इस कॉस को क्या करना पड़ेगा, साइन में चेंज करना पड़ेगा। क्लास टेंथ में जाइए आप, कॉस थीटा को आप कैसे चेंज कर सकते हैं साइन में, क्योंकि बाहर साइन इनवर्स है तो अंदर भी क्या होना चाहिए, साइन, तो कॉस को आपको चेंज करना पड़ेगा, क्या हो जाएगा, साइन नाइन्टी माइनस थीटा। तो उसी तरह यहाँ कॉस टू थीटा है तो आप इसको लिख सकते हैं sine ninety minus two theta. अब यहाँ इसको पुट करेंगे तो y equal to sine inverse of, इसको पुट करेंगे means sine ninety minus two theta, complementary angle का हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला लगा दिए, ठीक है। ये आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, सारा चीज़ जरूरत पड़ेगा। अब आप वो वाला फॉर्मूला लगा लीजिए, sine inverse of sine theta क्या होता है, थीटा, तो यहाँ पर थीटा का जगह पूरा ये टर्म है, तो y इक्वल टू क्या आ जाएगा, sine inverse of sine theta, theta हो जाएगा। थीटा का जगह क्या है, ninety minus ninety degree minus two theta. ये बात समझ में आ गया। चलिए अब थीटा का वैल्यू यदि आपका x equal to tan theta है तो थीटा इक्वल टू क्या आ जाएगा, टेन इनवर्स एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो आपका यहाँ से y equal to ninety degree minus two into theta का जगह पे टेन इनवर्स का x आ जाएगा। बात समझ में आ गया। ये आपका सिंप्लीफाइड फॉर्म हो गया जो गिवन आपका इक्वेशन था, ठीक है, फंक्शन था। चलिए अब क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, क्योंकि लास्टली आपको क्या फाइंड करना है, d y by d x. ये आपका सब्सट्रैक्शन में है तो दोनों को अलग अलग कर देंगे, तो d by d x of 90 degree minus का टू बाहर लेंगे, d by d x of tan inverse x हो जाएगा। अब क्या होगा, d y by d x ये क्या है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट का Differentiation क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा, माइनस में टू टेन इनवर्स एक्स का differentiation one divided by one plus x square हो जाएगा। तो आपका d y by d x जो आ जाएगा minus two divided by one plus x square, ठीक है। अब इसको बंद डब्बा कर देते हैं, ठीक है। चलिए यही आपका आंसर हो। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन लेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अब देखिएगा यहाँ पे बेसिक समझिएगा पहले, डायरेक्ट क्वेश्चन बनाने पे से आपको बेसिक समझिए, कोई भी क्वेश्चन सॉल्व। यहाँ कॉस इनवर्स है तो अंदर वाला भी कॉस रहेगा तभी तो आप क्या करिएगा, cos inverse of cos theta, theta हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कॉस टू एक्स का हम लोग फार्मूला लिखेंगे। कॉस टू एक्स का फार्मूला क्या होता है, पहला फार्मूला तो आपका cos square x minus sine square x नहीं सेट कर रहा है। दूसरा formula two cos square x minus one, ये भी सेट नहीं कर रहा है। तीसरा formula one minus two sine square x नहीं सेट कर रहा है। कॉस टू एक्स का एक और formula one minus tan square x divided by one plus tan square x. चारों फार्मूला कोई इसमें सेट नहीं कर रहा है, ठीक है, ये सेट नहीं कर रहा है। अब आते हैं साइन में। साइन टू एक्स का दो फार्मूला बताए हुए हैं, two sine x cos x, यहाँ पे two tan x divided by one plus का टेन स्क्वायर एक्स। फार्मूला तो याद करना, लेकिन उसको कैसे अप्लाई करेंगे क्वेश्चन में ये भी जानना बहुत ही जरूरी है। अब देखिए ये चीज़ इसमें सेट कर रहा है, ये वाला देखिएगा, ये वाला साइन टू एक्स का formula two tan x divided by one plus tan square x, देखिए two x divided one plus x square x. तो आपका क्या कीजिएगा, यदि हम लोग put x equal to tan theta कर देंगे तो अंदर वाला क्या हो जाएगा, साइन टू थीटा हो जाएगा। चलिए तो y इक्वल टू यहाँ से क्या आ जाएगा, cos inverse of two x के यहाँ पे tan theta divided by one plus का आपका टेन स्क्वायर थीटा। अब इसको क्या लिख सकते हैं बताइए, साइन टू थीटा लिख सकते हैं। तो y equal to cos inverse of sine two theta. अब बात समझिए, इससे पिछला वाला क्वेश्चन यदि समझ गए होंगे तो यहाँ से आप खुद से भी कर सकते हैं। यहाँ कॉस इनवर्स है तो यहाँ भी कॉस होगा, तभी तो आपका cos inverse of cos theta theta होता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, साइन है, तो इसको पहले क्या चेंज करेंगे, साइन थीटा इक्वल टू ये वाले टर्म को क्या करना पड़ेगा, कॉस में चेंज करना पड़ेगा फॉर्मूला अप्लाई करने के लिए। साइन थीटा को आप लिख सकते हैं cos 90 degree minus theta. Complementary angle class tenth में पढ़िए, जो अब हटा दिया गया है सिलेबस से। चलिए अब चलते हैं यहाँ, तो y equal to cos inverse, अब क्या करते हैं, साइन को चेंज करेंगे, cos 90 degree minus theta के जगह पर क्या है, टू थीटा, उसको रहने देंगे। अब फार्मूला तो आपका सेट हो जाएगा, cos inverse of cos theta क्या होगा बताइए, थीटा हो जाएगा। चलिए तो लिखेंगे यहाँ cos inverse of cos theta क्या होगा, थीटा होता है। इस चीज़ को अप्लाई करेंगे, ठीक है। यहाँ थीटा का अब क्या है, पूरा टर्म है, तो y इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ, 90 डिग्री माइनस का टू थीटा आ जाएगा। अब चलते हैं थीटा का वैल्यू, यदि आपका x equal to tan theta है तो आपका थीटा क्या हो जाएगा, tan इनवर्स एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पुट कर देते हैं, तो आपका y equal to ninety degree minus में two into tan inverse x हो जाएगा। ये बात समझ में आ गया, सिंप्लीफाइड फॉर्म ऑफ आपका फंक्शन हो गया। अब आपको इसको फटाफट डिफ्रेंशिएट कर लेना है, means d y by d x क्या हो जाएगा यहाँ, d by d x of 90 degree minus का two d by d x of two tan inverse, two तो बाहर रख लिए तो इसको टू को अब लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है, टेन इनवर्स एक्स सीधा सीधी। आगे बढ़ेंगे तो d y by d x क्या हो जाएगा, ये क्या है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या होगा, ज़ीरो होगा, minus two tan inverse x का differentiation one divided by one plus x square हो जाएगा। तो d y by d x क्या आ गया यहाँ से, minus two divided by one plus x square. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं।
अब यहाँ पे देखेंगे question number fourteen, y equal to sine inverse of two x into root under of one minus x square. क्या हमने ऐसा कोई फॉर्मूला देखा है? ठीक है, नहीं देखा है। अब देखिए समझिएगा, उसी फार्मूला से निकलेगा जो हम लोग पढ़ चुके हैं। पहला तो आपको ध्यान देना है इसके अंदर साइन इनवर्स है, ये वाला टर्म साइन का होना चाहिए, ठीक है, तभी तो आपका sine inverse of sine theta क्या होगा, थीटा हो जाएगा, या कॉस भी रहेगा तो हम उसको चेंज कर लेंगे कम्प्लीमेंट्री एंगल से, ठीक है। देखते हैं पहले साइन में चेक करते हैं आता है कि नहीं। साइन टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, two sine x into cos x होता है, सॉरी इसको ऊपर करना, ठीक है। अब देखिए साइन टू एक्स का एक और फॉर्मूला होता है, two tan theta divided by one plus का आपका टेन स्क्वायर थीटा। अब समझिए कौन सा, ये वाला तो लगेगा नहीं, ये वाला गुंजाइश है कि लग जाए, क्यों कैसे लगेगा देखिए, ये वाला टर्म क्या है, two sine x cos x, ठीक है। आपने इसको अब इस फॉर्म में कैसे आएगा ये देखिएगा, क्लास आपका टेंथ में ही एक फॉर्मूला पढ़े होंगे, sine square theta plus cos square theta आपका क्या होता है, फर्स्ट ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी जो हर एक बच्चा को याद रहता है। अब यहाँ से कॉस थीटा को हम लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, root under of one minus sine square theta. अब यहाँ क्या हो जाएगा, two sine x into cos x को क्या लिख सकते हैं, root under of one minus sine square x लिख सकते हैं। बात समझ में आ गया। तो आपका एक फॉर्मूला तो ये भी हो सकता है ना, मेन तो फॉर्मूला आपका ये है। अब हम क्या कहिए, कॉस को साइन में चेंज कर दिए। ये देखिए ये वाला फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला देखिए two x into root under of one minus x square, देखिए two sine x into root under one minus sine square. तो हम यदि यहाँ पे पुट एक्स इक्वल टू क्या पुट करेंगे, साइन थीटा, तो आपका put x equal to sine theta, ये अंदर वाला क्या हो जाएगा, साइन टू थीटा हो जाएगा। तो क्या लिखेंगे, y equal to sine inverse of two x का बाई साइन थीटा। बता दिए एकदम एक एक डिटेल आपको बता दिए, ठीक है, दिक्कत नहीं होनी चाहिए। One minus sine square theta, ठीक है। अब आपका क्या आ जाएगा, y equal to sine inverse टू साइन थीटा। अब इसको क्या लिख सकते हैं, root under of one minus sine square theta क्या होगा, कॉस थीटा। अभी बताया ना आपको, यहाँ देखिए cos theta equal to root under of one minus sine square theta, ये वाला ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी से आया है। अब देखिए two sine theta cos theta क्या हो जाएगा बताइए, साइन टू थीटा मीन्स आपका y equal to sine inverse of ये आपका साइन टू थीटा आ जाएगा। अब sine inverse of sine theta क्या होता है, थीटा होता है। इसको यहाँ अप्लाई करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, y equal to sine inverse of sine theta, theta, theta का बदल के टू थीटा है तो ये आपका आ जाएगा। अब आपका मेन काम समाप्त। अब यहाँ पे थीटा का वैल्यू डालना है तो y equal to two into आपका x equal to sine theta है तो आपका theta equal to sine inverse का x आ जाएगा। ठीक है, इस चीज़ को यहाँ पुट करेंगे तो two into sine inverse x आ जाएगा। अब आपका सिंप्लीफाई हो गया तो हम लोग क्या करेंगे, d y by d x इसका फाइंड कर लेंगे। तो टू को बाहर रखेंगे into d by d x of sine inverse x हो जाएगा। तो d y by d x यहाँ से आ जाएगा two into sine inverse x का difference is one divided by root under of one minus x square. तो यहाँ से आंसर आ गया two divided by root under of one minus x square. ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है। ठीक है, यहाँ पे अभी तक साइन कॉस था, ये सब था, अब यहाँ सेक इनवर्स आ गया। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको क्या करना है ये समझाते हैं। जहाँ पर भी सेक इनवर्स रहे, कॉस इनवर्स रहे, टेन इनवर्स, ए कॉट इनवर्स रहे, ठीक है, देखिए सम, समझिए बात, क्वेश्चन डायरेक्ट सॉल्व नहीं करना, अभी समझना है बात आप। जैसे आपका सेक इनवर्स रहे, कॉसेक इनवर्स रहे, कॉट इनवर्स रहे, तो हम क्या करेंगे, इसको चेंज करेंगे। किसको कैसे चेंज करेंगे, सेक इनवर्स है तो हम क्या लिखेंगे, कॉस इनवर्स में चेंज कर लेंगे। कॉसेक का किसका उल्टा, साइन इनवर्स का, कॉट इनवर्स किसका, आपका टेन इनवर्स का। तो ये इसमें चेंज कर लेंगे तो इसमें हम लोगों को आसानी हो जाएगा सॉल्व करने में, क्योंकि हम लोग ज़्यादातर फैमिलियर किससे होते हैं, जिसको easy solve sine cos tan में हम लोग को ज़्यादा मतलब हम लोग उसका फार्मूला हम लोग को ध्यान में रहता है। ठीक है, तो आपका क्या होगा, सेक इनवर्स है उसको क्या चेंज कर लेंगे, कॉस इनवर्स में, कॉसेक को किस में, साइन इनवर्स में, कॉट को आपका कॉट इनवर्स को टेन इनवर्स, कैसे चेंज करेंगे ये देखेंगे। ठीक है, जैसे सेक इनवर्स एक्स है, ठीक है, यदि कॉस इनवर्स आपका एक्स है कॉट इनवर्स आपका एक्स है, तो कैसे चेंज करेंगे ये देखिए, सेक इनवर्स एक्स है तो कॉस इन, इसको कॉस इनवर्स में चेंज करेंगे तो ये वाला को उल्टा कर देंगे, क्योंकि आप जानते हैं सेक और कॉस आपका एक दूसरे का रेसिप्रोकल होता है। कॉसेक किसका आपका साइन इनवर्स का, एक्स है तो यहाँ वन बाई एक्स हो जाएगा, कॉट इनवर्स टेन इनवर्स का, यहाँ एक्स है तो यहाँ पे वन बाई एक्स हो जाएगा। इसी का इस्तेमाल बेसिक चीज़ आपको समझा दी। अब क्वेश्चन पे आते हैं। अब क्वेश्चन लिखेंगे y इक्वल टू क्या दिया हुआ, sec inverse one divided by two x square minus का वन है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सेक इनवर्स को किसमें चेंज करेंगे बताइए, यहाँ कॉस इनवर्स में, तो y इक्वल टू क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स ऑफ, ये मान लीजिए कि x है पूरा टर्म, ठीक है, इसको उल्टा करेंगे means one divided by x का क्या है, one divided by two x square minus one, ठीक है। तो आपका मतलब इसको उल्टा कर देना है, ठीक है। सेक इनवर्स को यदि कॉस इनवर्स में चेंज कर, जो यहाँ पे है उसका हम लोग उल्टा कर देंगे, ठीक है, मीन्स वन बटा में कर देना है। तो y equal to cos inverse of ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस का वन। जो क्वेश्चन था उसको हम लोग कॉस में चेंज कर लिए, कॉस इनवर्स में। अब हम लोग आते हैं, मैं आपका क्वेश्चन इसमें ट्रांसफर हो गया। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। देखिएगा अब कॉस इनवर्स यहाँ है, अंदर भी क्या चाहिए, कॉस का टर्म चाहिए। अब चलते हैं फार्मूला पे। कॉस टू एक्स का हम चार आपको फार्मूला बताए हुए हैं। मेन फार्मूला आपका कॉस स्क्वायर एक्स माइनस का आपका साइन स्क्वायर एक्स है। दूसरा क्या है, two cos square x minus का वन। ये एक तीसरा है one minus two sine square x. चौथा है one minus tan square x divided by one plus tan square x, ठीक है। अब देखिए, ये देखिए two x square minus one means आपका ये वाला फार्मूला आपका यहाँ सेट करेगा, ठीक है। देख लीजिए इसी फॉर्म में है। यदि हम लोग यहाँ पुट करेंगे एक्स इक्वल टू क्या पुट करेंगे, देखिए कॉस थीटा, ठीक है, पुट कीजिए तो y इक्वल टू क्या आ जाता है, cos inverse of two cos square theta minus का वन। अब इसको क्या लिख सकते हैं, देखिए कॉस टू थीटा इसका फॉर्मूला है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका इसका हो जाएगा y equal to cos inverse of cos two theta हो जाएगा, ठीक है। अब cos inverse of cos inverse of cos theta क्या होगा, इसको थोड़ा सा cos inverse of cos theta क्या होगा, थीटा होगा, ठीक है। यहाँ पे थीटा के जगह क्या है, टू थीटा है, मीन्स आपका y इक्वल टू यहाँ से क्या हो जाएगा, टू थीटा आ जाएगा। अब थीटा का वैल्यू डालना है, क्वेश्चन में हम लोग पुट किया किए थे x equal to cos theta, means theta equal to यहाँ से कॉस इनवर्स का x आ जाएगा। मीन्स यहाँ पुट करेंगे y equal to two into theta के जगह पे cos inverse x। Simplified form में आ गया। अब इसको क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है, means d y by d x करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू बाहर रखेंगे, कॉस इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे, d by d x of cos inverse x, तो टू इंटू कॉस है, कॉस इनवर्स है तो means minus one divided by root under of one minus x square, means आपका आंसर आ जाएगा minus two divided by root under of one minus x square, ठीक है।